सो हेलो एवरीवन, आज का हमारा टॉपिक है valuation of a motor car. अब आप लोग सोच रहे होंगे कि सैलरी पढ़ते पढ़ते अचानक कार बीच में कहाँ से आ गई। Motor Car का यहाँ पे मीनिंग है वही जनरल कार जो हम रोड स्ट्रीट्स पे देखते हैं। अब कार सैलरी चैप्टर में क्या कर रही है सबसे पहले वो समझते हैं। अब यहाँ पर जिस कार की बात हो रही है वो कार दी गई है एम्प्लॉयर द्वारा, या तो फिर एम्प्लॉयर ने कार दी है किसको, एम्प्लॉय को, या फिर वो एम्प्लॉय की खुद की कार है या फिर ओन कार है। यानी कि अगर एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को चलाने के लिए कार दी है तो भी उसको सैलरी में कंसिडर किया जाएगा, और अगर वो एम्प्लॉय की खुद की कार है जिससे वो ऑफिस आता है तो उसको भी सैलरी में कंसिडर किया जाएगा। अब आप सोच रहे होंगे कि एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को कार क्यों देगा। कई ऐसे काम होते हैं जिनके लिए एम्प्लॉय को शहर में ट्रैवल करना होता है, और जो एक अच्छे लेवल के अच्छे डेजिग्नेशन पर जो एम्प्लॉयज़ होते हैं उनको कई बार एम्प्लॉयर कार यूज़ करने के लिए देता है। अब सैलरी के अंदर कार की वैल्यू को कब जोड़ा जाएगा, जब वो कार दी गई है पर्सनल पर्पस के लिए। देखिए समझते हैं, ये है एक एम्प्लॉय, ये है एक एम्प्लॉय जो काम करते हैं कंपनी के अंदर। जो कंपनी है, कंपनी ने इनको दे रखी है एक कार यूज़ करने के लिए। उस कार से मल्टीपल काम करते हैं, जैसे, अ, मीटिंग्स अटेंड करना, साइट विजिट करना। साइट विजिट यानी जैसे कि कई ऐसे काम होते हैं जहाँ पर हमको साइट पे जाना पड़ता है। अ, जनरल आर्किटेक्चर का काम ऐसा होता है, या फिर अगर डॉक्टर है तो पेशेंट विजिट करना। तो ऐसे कई चीज़ों के लिए कार दे रखी है, मीटिंग्स हो, साइट विजिट हो, तो कंपनी ने इनको दे रखी है कार। अब ये तो हो गया कंपनी का ऑफिशियल काम। ये क्या हो गया कंपनी का ऑफिशियल काम। अब ये जो ऑफिशियल काम है इसके लिए अगर कंपनी ने एम्प्लॉय का कार दे रखी है तो आप मुझे बताइए कि एम्प्लॉय का कोई बहुत ज़्यादा भला हो रहा है क्या इसके अंदर? कंपनी का एम्प्लॉय को कल को ये बोले कि हमने तुमको कार यूज़ करने के लिए दी है, तुम्हारा बहुत ज़्यादा बेनिफिट हो गया, ऐसी कोई बात नहीं है इसमें, क्योंकि एम्प्लॉय उस कार का यूज़ क्या कर रहा है, एम्प्लॉय उस कार से कंपनी का काम कर रहा है, तो एक एम्प्लॉय को कोई बेनिफिट मिला क्या? कंपनी ने अगर कार दे भी दी एम्प्लॉय को मीटिंग्स में जाने के लिए, साइट विजिट पे जाने के लिए, तो इस एम्प्लॉय का यहाँ पर किसी भी प्रकार का बेनिफिट हुआ क्या?
इस एम्प्लॉय को यहाँ पे किसी प्रकार का बेनिफिट नहीं हुआ, क्योंकि वो काम किसका कर रहा है, काम तो कंपनी के ही कर रहा है ना, कंपनी को काम करवाना है तो कार दे दी। बेनिफिट कब होगा एम्प्लॉय का? जब कार किसके लिए दी जाएगी? जब कार दी जाएगी पर्सनल यूज़ के लिए। जब कार दी जाएगी पर्सनल यूज़ के लिए, तब हम कहेंगे एम्प्लॉय का कुछ बेनिफिट हुआ है। और हम इस चैप्टर में जिस कार की बात कर रहे हैं वो ऐसे प्रकार की कार है जो एम्प्लॉय को दी गई है पर्सनल यूज़ के लिए। जनरली क्या होता है ना, कंपनी ने कार अलॉट कर दी एम्प्लॉय के नाम पर, मतलब ऐसे ऐसा नहीं कार उसके नाम कर दी हो, एम्प्लॉय को अलाउ किया है कि आप उस कार का यूज़ कर सकते हो। कंपनी ने क्या किया है, एम्प्लॉय को अलाउ किया है कि आप इस कार का यूज़ कर सकते हो। अब एम्प्लॉय का बेनिफिट कब होगा? जब कंपनी उसको बोलेगी या तो ये जो कार है, कंपनी ने अगर एम्प्लॉय को बोला कि या तो अगर ये जो कार है वो है हंड्रेड परसेंट पर्सनल यूज़ के लिए, हंड्रेड परसेंट पर्सनल यूज़ के लिए, या फिर पी ओ डबल पी यानी कि पार्टली ऑफिस और पार्टली पर्सनल यूज़ के लिए। इन दोनों कामों में एम्प्लॉय का फ़ायदा है। अगर कार एम्प्लॉयर ने दे दी कि ये कार तुम अपने पर्सनल यूज़ के लिए पूरी तरह है तुम्हारे, तो भी ये जो बेनिफिट है ये एम्प्लॉय को मिला है। और अगर कंपनी ने कहा है कि इस कार से तुम्हें ऑफिस का काम भी करना है और तुम्हें कभी आवश्यकता हो तो तुम इस कार को घर भी ले जा सकते हो, तो इन दो केसेस के अंदर एम्प्लॉय का बेनिफिट है। हमें इस चैप्टर के अंदर ये देखना है, ठीक है, कि अगर कंपनी ने एम्प्लॉय को पर्सनल यूज़ के लिए कार दी है तो उसके बेनिफिट की वैल्यू कितनी है, कितने रुपए माना जाएगा कि सैलरी में जुड़ेगा। आप लोग को सुन के आश्चर्य हो रहा होगा, बट ये सही है कि एक्चुअल income tax के अंदर प्रोविजन है कि अगर एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को कार यूज़ करने के लिए दी है तो उस कार की जितनी वैल्यू income tax के हिसाब से निकलती है ना, सैलरी में जोड़ी जाती है। हमने पहले दिन इसीलिए इस बात पे इतना जोर दिया था कि हम पैसों की बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे बेनिफिट की बात कर रहे हैं। अगर एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को किसी भी प्रकार का बेनिफिट दिया है, कैश या नॉन कैश, किसी भी तरह का बेनिफिट दिया है अगर, वो सैलरी में जुड़ेगा। अब अगर एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को कार चलाने के लिए दी है पर्सनल काम के लिए, कि उस कार का यूज़ करके वो किसी फंक्शन में जा सकता है पर्सनल, अपनी फैमिली को डिनर के लिए ले जा सकता है, शॉपिंग करवा सकता है, कुछ भी करवाए, कंपनी ने अगर इस प्रकार से कोई Motor Car दी है उसको, तो सैलरी में ये माना जाता है कि उसको बेनिफिट मिला एम्प्लॉयर से। अगर वो एम्प्लॉय नहीं होता तो एम्प्लॉयर ने कार दी होती क्या? बिल्कुल नहीं दी होती। इसीलिए सिंस उसको एम्प्लॉय होने के कारण कंपनी से कार यूज़ करने को मिली है पर्सनल काम के लिए, उसको बेनिफिट माना जाएगा और एम्प्लॉय की सैलरी में जोड़ा जाएगा। अब कितनी वैल्यू जोड़ेंगे वो हमें इस चैप्टर में सीखना है, ठीक है। अब हमने नीचे एक समरी बनाई है, ओनर, एक्सपेंस, पर्पस और बेनिफिट। इसको बनाने का मकसद पहले समझ लेते हैं। देखो, आपको इस टॉपिक का पर्पस समझ में आ गया कि हम ये टॉपिक पढ़ क्यों रहे हैं। हम ये टॉपिक पढ़ रहे हैं, एक कार है जो एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को दे रखी है अपने पर्सनल काम के लिए। तो सैलरी के पॉइंट ऑफ व्यू से हम ये देखेंगे income tax में कि एम्प्लॉय को एक बेनिफिट मिला है एम्प्लॉयर से, कि एम्प्लॉयर ने कार दे रखी है, एम्प्लॉय उसका मस्त घर के काम के लिए भी इस्तेमाल करता है, तो बेनिफिट मिला है इसको। तो income tax में कुछ रूल्स दे रखे हैं, उन रूल्स के द्वारा हम ये पता लगाएंगे कि एम्प्लॉय को कितना बेनिफिट मिल रहा है, उसकी मनी में वैल्यू निकालेंगे और जितने रुपए का बेनिफिट कार से मिल रहा होगा ना एम्प्लॉय को, उतना उसके सैलरी में ऐड कर देंगे। सुनने में बात बहुत अजीब लगती है, मैं जानता हूँ, बट क्या करें, income tax में है कि अगर एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को कार दे रखी है घर के लिए, अपने पर्सनल यूज़ के लिए, उसको भी सैलरी मान के सैलरी में ऐड करते हैं, उस पर income tax लगता है। अच्छा, अगर कार एम्प्लॉय की हुई तो, मैं एम्प्लॉय हूँ किसी ऑर्गेनाइजेशन में, कार मेरी खुद की है, बट उसमें पेट्रोल एम्प्लॉयर डलवा रहा है, उसके रिपेयरिंग एम्प्लॉयर करवा रहा है, और वो यूज़ मैं कर रहा हूँ ऑफिस के काम के लिए भी और अपने पर्सनल काम के लिए भी, तो आपको नहीं लगता कहीं ना कहीं एम्प्लॉयर से मुझको बेनिफिट मिल रहा है, मेरा खर्चा बच रहा है? तो अगर मेरी खुद की कार हुई मगर खर्चा एम्प्लॉयर उठा रहा है कार का और मैं पर्सनल काम कर रहा हूँ उस कार से, तो भी सैलरी में ऐड होगा। मतलब अगर मेरी खुद की कार है मगर खर्चा एम्प्लॉयर उठा रहा है उसका और मेरी खुद की कार है, तो जाहिर सी बात है मैं पर्सनल काम करूँगा ही करूँगा उससे, तो उस केस में भी मेरी सैलरी में वो खर्चा जुड़ेगा जो एम्प्लॉयर ने दिया है, समझ रहे हो? और अगर एम्प्लॉयर की कार हुई, मुझे खुद के यूज़ के लिए दे रखी है, तो तो जाहिर सी बात है मेरा फ़ायदा है ही उसमें। पहली बात तो कार खरीदनी नहीं पड़ी, ऑफिस से मिल गई। दूसरी बात, कई केसों में खर्चा भी ऑफिस उठा रहा है। तो हम ये देखेंगे इस चैप्टर में कि अगर ऑफिस से कार मिलती है आपको, तो आपको कितने रुपए का बेनिफिट मिलेगा, वो रुपए की वैल्यू कैसे निकालते हैं। अरे कार चलाने के लिए दे दिया, अब इसमें कैसे निकालोगे कितने रुपए का फ़ायदा हुआ कार चलाने को मिल गई, तो वो निकालना इस चैप्टर में सीखेंगे। समझ आ रहा है? अब आपके लिए सिंपल हो जाए इसके लिए मैं एक समरी बनवा रहा हूँ यहाँ पे। समरी को बहुत एक्टिवली फॉलो करना, आपको समझ में आ जाएगा, चैप्टर खत्म हो जाएगा समरी के साथ ही। सबसे पहले हम ये देखेंगे कार है किसकी, फिर हम ये देखेंगे खर्चा कौन उठा रहा है, और तीसरा काम किसका निकल रहा है। जैसे फॉर एग्जांपल कार है एम्प्लॉयर की, कार किसकी है?
कार है एम्प्लॉयर की, खर्चा कौन उठा रहा है? खर्चा भी उठा रहा है एम्प्लॉयर। काम भी किसका निकल रहा है? ऑफिशियल काम के लिए यूज़ हो रही है कार। मतलब कार ओनर की है, यानी कि जो एम्प्लॉयर है मेरा उसकी कार है। कार का खर्चा भी ऑफिस ही कर रहा है, मेरा जेब से कुछ नहीं जा रहा। कार का पेट्रोल, रिपेयरिंग, इंश्योरेंस, जो भी खर्चा है पूरा कौन कर रहा है? एम्प्लॉयर ही कर रहा है। मगर वो काम, कार आ भी किसके काम पर रही है? ऑफिस का ही काम तो हो रहा है कार से, मेरा कोई पर्सनल बेनिफिट है क्या? कार एम्प्लॉयर की है, खर्चा एम्प्लॉयर उठा रहा है, मगर काम भी एम्प्लॉयर का ही हो रहा है। जब तक मैं दिन भर ऑफिस में रहता हूँ मैं कार यूज़ कर सकता हूँ, जहाँ ऑफिस का टाइम ख़त्म हुआ मैं कार यूज़ नहीं कर सकता, घर नहीं ले जा सकता। मेरे कुछ फ़ायदा हुआ क्या? यहाँ मेरा कोई फ़ायदा नहीं है। तो जाहिर सी बात है एम्प्लॉय की सैलरी के अंदर भी ये नहीं जुड़ेगा। एम्प्लॉय की सैलरी में कब जुड़ेगा? जब कार हो एम्प्लॉयर की, खर्चा उठाए एम्प्लॉयर और पर्पस क्या हो? पर्सनल। मेरे पर्सनल काम के लिए मुझे ऑफिस की कार मिल गई और उसका खर्चा भी ऑफिस ने उठाया। ऐसी कार अलॉट कर रखी है। मान लो कि कंपनी का डायरेक्टर है कोई, अब डायरेक्टर सड़क पर से घूमता हुआ अच्छा थोड़ी लगेगा, कंपनी ने कार दे रखी है। तो वो जो कंपनी ने कार दे रखी है डायरेक्टर को, वो डायरेक्टर उससे अपना पर्सनल काम भी करता है। जो कंपनी का या ऑफिस का जो भी डायरेक्टर है, वो जब मीटिंग्स में जाता है ऑफिस की तो, तो कार का यूज़ करेगा। मगर ये जो एक कार उसको दे रखी है ना, ये कार दे रखी है पूरा पर्सनल काम के लिए, उसके घर पे पार्क रहती है कार। डायरेक्टर की फैमिली यूज़ करती है पूरी पर्सनल, डायरेक्टर की वाइफ, डायरेक्टर के बच्चे उसको यूज़ करते हैं। डायरेक्टर को बेनिफिट मिला कंपनी से कुछ? बिल्कुल मिला बेनिफिट, खर्चा नहीं लग रहा, कार एम्प्लॉयर की है, उसको यूज़ करने को मिल गई, ये सैलरी में जुड़ेगा। अच्छा, ये भी हो सकता है कि जो कार है वो एम्प्लॉयर की है, खर्चा भी एम्प्लॉयर ही उठा रहा है और उस कार से दोनों काम हो रहे हैं, पार्टली ऑफिशियल पी ओ और partly personal double P, P O double P, partly official partly personal. मतलब कि डायरेक्टर वो एक कार ऑफिस में लेकर आता है, जब तक ऑफिस में रहता है तब तक दिन भर ऑफिस के काम में यूज़ करता है कार का, जब ऑफिस बंद होता है तो कार उसके घर ले जाते हैं, फिर अपने घर का काम करता है, यानी कि फैमिली को डिनर पे ले जाना, किसी फंक्शन में लेके जाना, घर के यूज़ में भी आती है कार। किस दिन मन हुआ ऑफिस में नहीं लेके आया कार, तो पार्टली ऑफिशियल पार्टली पर्सनल। यहाँ बेनिफिट मिला, बिल्कुल मिला, घर का यूज़ भी तो आ रही है कार, तो ये भी सैलरी में जुड़ेगा। फर्स्ट पार्ट समझ में आ गया। दूसरा पार्ट है, कार है एम्प्लॉयर की, खर्चा कौन उठा रहा है? एम्प्लॉय। एम्प्लॉयर ने सिर्फ कार दे दी। अब आप एक बात तो समझ लो, कार अगर सिर्फ और सिर्फ ऑफिशियल पर्पस के यूज़ में आ रही है तो एम्प्लॉय का बेनिफिट हो ही नहीं सकता। अरे कार पे खर्चा कोई भी करे, कार हो किसी के भी, अगर सिर्फ और सिर्फ ऑफिस के काम में आ रही है तो एम्प्लॉय का क्या बेनिफिट, जुड़ ही नहीं सकता सैलरी में। तो सैलरी में सिर्फ और सिर्फ कब जुड़ेगा? जब वो पर्सनल या फिर पार्टली पर्सनल यूज़ में है कार। तो जहाँ भी आपको दिख गया ना कार सिर्फ और सिर्फ ऑफिशियल यूज़ में आ रही है, एम्प्लॉय का कोई बेनिफिट नहीं है, क्योंकि एम्प्लॉय बेचारा दिन भर कार का यूज़ किस में कर रहा है? ऑफिस के काम में कर रहा है, उसका क्या बेनिफिट हुआ? कुछ भी नहीं हुआ। तो ऑफिशियल काम में सैलरी में नहीं जुड़ता। कार की वैल्यू सैलरी में कब जुड़ती है? जब कार का इस्तेमाल एम्प्लॉय घर के काम के लिए कर रहा हो, समझे? तो कार अगर एम्प्लॉयर की है, खर्चा एम्प्लॉय कर रहा है और कार पूरी पर्सनल यूज़ के लिए आ रही है, कार दे के छोड़ दी, अब उसके रिपेयरिंग, फ्यूल, इंश्योरेंस सब एम्प्लॉय को करवाना है। भले खर्चा एम्प्लॉय उठा रहे हैं, मगर कार तो मिली है ना ऑफिस से, नहीं तो कार कल को खरीदनी पड़ती, कार खरीदना ज़्यादा मुश्किल है। तो यहाँ पर भी बेनिफिट मिला है। अच्छा, अगर कार एम्प्लॉयर की है, कार है एम्प्लॉयर की, खर्चा कर रहा है employee, partly official partly personal use में, बेनिफिट तो यहाँ भी है, पार्टली पर्सनल यूज़ हुआ ना उसका भी। दूसरा सेक्शन हो गया हमारा। तीसरा है, कार है एम्प्लॉय की, एम्प्लॉय की खुद की कार है, डायरेक्टर की खुद की कार है, खर्चा कर रहा है एम्प्लॉय। अब देखो ऑफिशियल काम के लिए यूज़ हो, हो नहीं सकती कार, क्योंकि जाहिर सी बात है एम्प्लॉय की खुद की कार है, पर्सनल यूज़ तो करेगा ही करेगा उस कार का, तो खुद की कार का सिर्फ ऑफिशियल यूज़ नहीं हो सकता। हो सकता है कि कार एम्प्लॉय की, खर्चा एम्प्लॉय कर रहा है, पूरी तरह पर्सनल यूज़ में आती हो कार, तो मुझे बताओ एम्प्लॉय को बेनिफिट ऑफिस से मिल रहा है कुछ? कार एम्प्लॉय की है, कार के ऊपर खर्चा भी एम्प्लॉय कर रहा है, कार का इस्तेमाल भी एम्प्लॉय कर रहा है, अरे तो ऑफिस से कुछ बेनिफिट थोड़ी मिला यहाँ पे। कार मेरी, खर्चा मेरा, यूज़ मेरा, ऑफिस का कोई लेना देना है ही नहीं इसमें, सैलरी में नहीं जुड़ेगा। सैलरी में कब जुड़ेगा? जब कार हो एम्प्लॉय की, खर्चा करे एम्प्लॉयर और यूज़ हो पर्सनल, तो वो सैलरी में जुड़ेगा। और कार हो एम्प्लॉय की, खर्चा करे एम्प्लॉयर, और यूज़ हो partly official partly purpose, partly personal, तो इन दो केसेस के अंदर सैलरी में जुड़ेगा। तो आप समझ रहे हो, ये हमारी समरी है। अगर एम्प्लॉयर की कार है, खर्चा एम्प्लॉयर कर रहा है, तो पर्सनल यूज़ जहाँ आ गया वहाँ सैलरी में जुड़ जाएगा। कार एम्प्लॉय एम्प्लॉयर की है, खर्चा एम्प्लॉय कर रहा है, जहाँ पर्सनल यूज़ में आ गया वहाँ सैलरी में जुड़ जाएगा। कार एम्प्लॉय की है, खर्चा एम्प्लॉयर कर रहा है और पर्सनल यूज़ में आ रही है जो कि आएगी सही, तो सैलरी के अंदर जुड़ेगा। समझ में आ रहा है आपको? ये है पूरी चैप्टर की समरी। अब एक एक करके हम इन सभी केसेस को स्टडी करते हैं, देन हमारा चैप्टर खत्म हो जाएगा। देखिए, if an employer provides a motor car to the employee for either fully or partly personal purpose, then this is also termed as a perquisite or a benefit in kind by the employer to the employee. हम चर्चा ऑलरेडी कर चुके हैं कि अगर कार के द्वारा कोई बेनिफिट एम्प्लॉय को मिलता है एम्प्लॉयर से, तो उसको हम सैलरी के अंदर बेनिफिट इन काइंड मान के सैलरी के अंदर जोड़ देंगे। ठीक है, अब देखो पिन पॉइंट हम बेनिफिट की वैल्यू नहीं निकाल सकते ना। जैसे सैलरी है, सैलरी जितनी दे दी उतना बेनिफिट मिल गया। अब तुम ये वैल्यू कैसे लगाओगे कि कार के कितने कितना बेनिफिट मिला कार चलाने से? मैं अपनी फैमिली को कार से फंक्शन में ले गया, कार ऑफिस की थी, तो मुझे कितना बेनिफिट मिला, कैसे निकालोगे? नहीं निकाल सकते। इसीलिए यहाँ पर income tax में प्रोसेस दे रखी है, उससे निकालेंगे। अब ये कार सिर्फ और सिर्फ तब बेनिफिट देगी एम्प्लॉय को जब पर्सनल पर्पस के लिए कार यूज़ हो रही हो। अगर कार का इस्तेमाल सिर्फ और सिर्फ ऑफिस के काम में होता है तो एम्प्लॉय का कोई लेना देना उस कार से नहीं है। ऑफिस की कार है वो, एम्प्लॉय की सैलरी में जोड़ के उसको मारना नहीं है। ठीक है, तो सिर्फ और सिर्फ कब जोड़ेंगे सैलरी के अंदर, जब वो पर्सनल काम के लिए यूज़ होती हो। Employer may incur many expenses on car. अब जो कार पे कई खर्चे होते हैं, फ्यूल होता है, रिपेयर्स होते हैं, टाइम टू टाइम सर्विसिंग करवानी पड़ती है। अच्छा, कार में ड्राइवर भी लगा रखा है अगर रईस ऑफिस है तो ड्राइवर का खर्चा। अच्छा, कार एक बार रोड पर आई तो, तो दुनिया भर की चीज़ें होंगी उस पर, डेप्रिशिएट होगी कार, डेंट आ जाते हैं कई बार, कार ठुक जाती है, बहुत सी चीज़ें होती है। तो कार टाइम के साथ साथ डेप्रिशिएट भी होती है, तो उस डेप्रिसिएशन का खर्चा भी हमको लेना पड़ेगा। ठीक है, तो ऐसे तमाम चीज़ों को हम कैलकुलेशन के अंदर इंक्लूड करते हैं और income tax के अंदर जो रूल्स दे रखे हैं उसके हिसाब से निकालते हैं कि एम्प्लॉय को कार से कितना बेनिफिट मिला है। ठीक है, तो हमें यहाँ पर मेजरली दो केसेस पढ़ने। पहला, the car is owned by the employer, यानी कार किसकी, एम्प्लॉयर की। और दूसरा case, owned by the employee but expenses are paid by the employer. और अगर कार भी एम्प्लॉय की है, खर्चा भी एम्प्लॉय कर रहा है, तो कुछ भी यूज़ करे, काय की सैलरी, सैलरी तब जुड़ेगी जब कार एम्प्लॉय की हो मगर खर्चा एम्प्लॉयर करे। एम्प्लॉयर का कुछ योगदान तो होना चाहिए ना सैलरी में जोड़ने के लिए। तो अगर कार एम्प्लॉय की है मगर खर्चा एम्प्लॉयर कर रहा है तो सैलरी में जोड़ेंगे, या फिर अगर कार ही एम्प्लॉयर की है तो तो सैलरी में जोड़ेंगे ही जोड़ेंगे अगर पर्सनल काम के लिए आ रही है तो यूज़। ठीक है, तो ये दो केस हमको पढ़ना है, या तो कार एम्प्लॉयर की हो या कार एम्प्लॉय की है खर्चा एम्प्लॉयर कर रहा हो। क्लियर है? अब दोनों केस के अंदर हम तीन तीन केसेस पढ़ेंगे, ऑफिशियल यूज, पार्टली यूज और कंप्लीटली पर्सनल यूज। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम पढ़ रहे हैं car owned by the employer. सबसे पहले बेटा हम कौन सा केस पढ़ेंगे? Car is owned by the employer. Car is owned by the employer, यानी कार किसकी है? एम्प्लॉयर की है। अब इस कार के तीन केसेस होंगे। अगर कार एम्प्लॉयर की है, हम मान के चल रहे खर्चा भी एम्प्लॉयर ही कर रहा है। अब कार एम्प्लॉयर की है तो एम्प्लॉय खर्चा क्यों करेगा उस पर, मुझे बताओ। वो तो हमने समझने के लिए यहाँ पे पढ़ा था, बट मुझे एक बात बताओ, कार एम्प्लॉयर की है, जनरली ये मान के चलते हैं एम्प्लॉयर खर्चा करता है। अब यहाँ पे जो अगर एम्प्लॉयर ने खर्चा करा भी है तो वह एम्प्लॉयर से उसका रीइंबर्समेंट ले लेगा। ठीक है, तो जनरली जो कार है, अब वो एम्प्लॉयर खर्चा करे एम्प्लॉय खर्चा करे, income tax के पर्पज से हम इसको एक ही मान रहे हैं। ठीक है, अगर एम्प्लॉय खर्चा कर भी रहा है तो उतना बेनिफिट को हम कम कर देंगे, cut. Car is owned by the employer, यानी कि यानी कि कार किसकी है? एम्प्लॉयर की है। हम इन दोनों केसेस को फर्स्ट पार्ट के अंदर कवर कर रहे हैं। ये हमारा ए पार्ट हो गया और ये हमारा बी पार्ट हो गया। ठीक है, तो car is owned by the employer. अच्छा, अगर कार एम्प्लॉयर की है, यूज भी पर्सनली आ रही है, कार एम्प्लॉयर की, खर्चा एम्प्लॉयर का, तो मुझे बताओ क्या एम्प्लॉयर को कोई बेनिफिट मिला? कोई बेनिफिट नहीं मिला। सिर्फ ऑफिशियल काम के लिए आ रहे ना कार अगर यूज़, तो सैलरी में बिल्कुल नहीं जोड़ेंगे, एम्प्लॉय को कोई बेनिफिट नहीं मिला है, उसका टैक्स बढ़ाने से कोई मतलब नहीं है। अब उसकी सैलरी में कब जुड़ेगा? जब पर्सनल यूज़ के लिए हो, या तो सिर्फ पर्सनल यूज़ के लिए या थोड़ा ऑफिस थोड़े पर्सनल यूज़ के लिए। तो अब यहाँ पर हम कैसे निकालेंगे कार से कितना बेनिफिट मिला? सबसे पहले एम्प्लॉयर ने कार के ऊपर कितना खर्चा करा है वो देखेंगे। एम्प्लॉयर ने कार के ऊपर कितना खर्चा करा है वो देखेंगे। हम देख रहे हैं कि कार एम्प्लॉयर की है और उसके अंदर दो केस देख रहे हैं, हंड्रेड परसेंट पर्सनल यूज या पार्टली ऑफिशियल पार्टली पर्सनल। अगर कार सिर्फ और सिर्फ पर्सनल यूज़ के लिए ही है, घर के लिए दे रखी है, ऑफिस लाने का काम ही नहीं है, तो फिर जितना एक्सपेंस किया है एम्प्लॉयर ने, अरे अगर एम्प्लॉय को घर के लिए कार दे रखी है और खर्चा भी एम्प्लॉय कर रहा है, कार ऑफिस की है बट खर्चा कौन कर रहा है एम्प्लॉय, यूज़ भी कौन कर रहा है एम्प्लॉय, तो वो उसके ज-, सैलरी में नहीं जुड़ेगा। सैलरी में कौन सा जुड़ेगा, जितना खर्चा एम्प्लॉयर ने किया हो। उसके अंदर हम प्लस कर देंगे, अगर ड्राइवर को रखा है ऑफिस ने तो उस ड्राइवर का खर्चा, ड्राइवर को बोलते हैं शॉफर भी बोलते हैं, सिंपल वर्ड याद रखेंगे ड्राइवर। ड्राइवर का एक्सपेंस ऐड करेंगे plus ten percent of cost और एक्चुअल हायर चार्जेस। अगर कार कंपनी की खुद की है तो टेन परसेंट ऑफ कॉस्ट, या अगर कंपनी ने किराए पर लेके कार दे रखी है ऑफ अपने एम्प्लॉय को तो एक्चुअल हायर चार्जेस। जितना रुपए में कार किराए पर ली कार वो पूरा का पूरा सैलरी में जोड़ देंगे एम्प्लॉय की। यहाँ पर आएगा एक अमाउंट। अच्छा मान लेते कुछ खर्चा एम्प्लॉय ने भी करा जो एम्प्लॉय ने रिकवर कर लिया उससे, जैसे ऑफिस ने एम्प्लॉय को कार दे रखी है घर पे यूज़ करने के लिए कि ये तुम्हारे घर के लिए यूज़ के लिए ही है कार, और वो उससे महीने का पाँच हज़ार रुपये ले लेता है उस कार के लिए, पाँच हज़ार रुपये, तीन हज़ार रुपये, जो भी वैल्यू लेना चाहे, कुछ अमाउंट एम्प्लॉयर ले लेता है कार के बदले में कि तुम जो कार यूज़ कर रहे हो हर महीने तुम्हारे सैलरी में से मान लो दो हज़ार रुपये कट जाएंगे। तो रिकवरी फ्रॉम एम्प्लॉय, क्या उसको भी सैलरी में जोड़ना सही है? जितना एम्प्लॉय से वापस ले लिया उसको इसमें से माइनस कर देंगे, क्योंकि ये बेनिफिट कम हो गया ना एम्प्लॉय का, कुछ पैसा दे रहे हो वैल्यू के लिए, अब सैलरी में नहीं जुड़ेगा, तो ये हमारा बेनिफिट निकलेगा। For example ABC limited gave a car to Mister Rajiv for entirely personal use. ठीक है, expense by company कंपनी ने कार के ऊपर कितना खर्चा करा, मान लेते हैं महीने भर में खर्चा करा कंपनी ने कार पे पाँच हज़ार रुपये का। कंपनी ने एक ड्राइवर रखा था जो सैलरी लेता है पंद्रह हज़ार रुपये महीना, प्लस जो कंपनी की कॉस्ट है वो है दस लाख रुपए, ठीक है, तो इंटू टेन परसेंट। अच्छा, अभी हर महीने जुड़ेगा तो डिवाइड बाय ट्वेल्व कर लेते हैं, तो आठ हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपये। अब रिकवर्ड फ्रॉम राजीव, अब राजीव की जो सैलरी है उस सैलरी में से हर महीने दस हज़ार रुपये काट लेते हैं कार के नाम पे, ठीक है। अब देखते हैं राजीव को कितना बेनिफिट मिला। सबसे पहले आएगा एक्सपेंस बाय एम्प्लॉयर, पाँच हज़ार प्लस ड्राइवर पंद्रह हज़ार plus ten percent of cost आठ हज़ार तीन सौ तैंतीस, ये कितना हो गया हमारा total twenty eight triple three minus recovery दस हज़ार रुपये। तो महीने का कितना बेनिफिट मिला, अट्ठारह तीन सौ तैंतीस का। ये जो अमाउंट है ये राजीव की सैलरी में जुड़ जाएगा। अच्छा, अगर कंपनी ने हायर पे ले रखी होती गाड़ी, यानी कंपनी ने भी कार किस किस पे ले रखी है, किराए पर, तो हम ये कंसिडर नहीं करते एक्चुअल हायर चार्जेस, यानी कि अगर कंपनी ने जो एक्सपेंस कर रखा है वो तो ठीक है, बट अब कॉस्ट पे नहीं है, कंपनी की खुद की कार नहीं है, कंपनी ने कार किस पे ले रखी है, हायर पे, और किराया आता है सात हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ, सात हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ का किराया आता है। तो हम यहाँ पर सात हज़ार पाँच सौ पूरा लिख देंगे एक्चुअल हायर चार्जेस जितने भी दिए कंपनी ने, तो वो भी चेंज हो जाएगा। एक बार इसके हिसाब से भी कर लेते हैं, पाँच हज़ार रुपये खर्चा प्लस पंद्रह हज़ार रुपये ड्राइवर प्लस सात हज़ार पाँच सौ, ये हो गया सत्ताईस पाँच सौ माइनस दस हज़ार रुपये रिकवरी के, तो सत्रह पाँच सौ रुपये यहाँ पे बचे जो सैलरी के अंदर जुड़ेंगे। समझ में ये वाला केस? ये वाला केस था जब हंड्रेड परसेंट पर्सनल यूज़ हो, ये हमने पढ़ा, जब कार का हंड्रेड परसेंट पर्सनल यूज़ होता है तब। अब यहाँ तो फिर भी चलो आसान था एक पता लगाना है कितना खर्चा हुआ है, क्योंकि जितना भी खर्चा हंड्रेड परसेंट पर्सनल यूज़ में होगा हम मान के चल रहे हैं ना पूरा का पूरा पर्सनल बेनिफिट ही है। बट मान लो अगर कार एम्प्लॉय एम्प्लॉयर की है, खर्चा एम्प्लॉयर उठा रहा है, बट उस कार का यूज़ ऑफिस के काम से भी होता है और उस कार का यूज़ घर के काम के लिए भी होता है। अब मुझे एक बात बताओ, ये जो सत्रह पाँच सौ है, इस सत्रह पाँच सौ में से कितना खर्चा ऑफिशियल यूज़ के लिए किया गया और कितना खर्चा पर्सनल यूज़ के लिए किया गया, निकाल सकते हो? संभव ही नहीं है। तुम ये कैसे बताओगे कि अगर ऑफिस में इतना खर्चा हुआ है कार पे, मान लो कार का इंश्योरेंस है, कार का इंश्योरेंस हुआ पच्चीस हज़ार रुपये की प्रीमियम आई, तो उस पच्चीस हज़ार रुपये की जो प्रीमियम है कार के इंश्योरेंस की, उसमें से ऑफिस की कितनी है और घर की कितनी है नहीं निकाल सकते। तो इसलिए क्या करते हैं ना, जब partly official partly personal use होता है तो इतनी सब माथा पच्ची नहीं करते कि खर्चा जोड़ो, ड्राइवर की सैलरी जोड़ो, ये ना वो, ये सब नहीं करते। हम पढ़ रहे हैं अब partly official partly personal use. यहाँ पर हमें माथा पच्ची करनी नहीं, हम खर्चे का हिसाब लगाते बैठेंगे नहीं। हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम यहाँ पे कार की कैटेगरी बना देंगे, engine capacity less than equal to 1.6 litre और मोर देन 1.6 लीटर। ये हम यहाँ पे दो कैटेगरीज बना लेंगे। ये कार की सीसी बोलते हैं इसको, ठीक है। आप लोगों ने इंजन की कैपेसिटी सुना होगा, तो ये सब आपकी कार की कैपेसिटी है। बेसिकली आप इतना समझ लो, 1.6 लीटर से कम की कैपेसिटी है अगर, तो वो एक छोटी गाड़ी मानते हैं उसको, और 1.6 से बड़ी है तो बड़ी गाड़ी मानते हैं।
तो अगर 1.6 तक है तो हम कोई खर्चे का हिसाब नहीं लगाएंगे, हम यहाँ पे कोई खर्चे का हिसाब नहीं लगाएंगे। चलिए, तो इंजन कैपेसिटी वाली चीज़ समझ में आई आपको। अब हम निकालते हैं कि किस केस में सैलरी में कितना अमाउंट जुड़ेगा। देखिए, जब कार है, कार की कैपेसिटी है, engine capacity less than equal to 1.6 litres, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, अब हमने जैसा ऑलरेडी देखा, हम ये नहीं निकाल सकते ना कि कितना ऑफिस का काम में आई कार, कितने पर्सनल काम में आई। मान लो 2000 का पेट्रोल डलवाया, तो अब ऑफिस में तो दिन भर चली कार, ऑफिस के काम से, ऑफिस की मीटिंगों में गए, ऑफिस में क्लाइंट से मिलने गए, दिन भर ऑफिस के काम आई कार। अब शाम को घर में फंक्शन था एम्प्लॉय के, तो उसके घर के लिए ले गया कार। तो अब ये थोड़ी कि ऑफिस में जो 2000 का पेट्रोल था जाते टाइम वो निकाल लेंगे और घर का पेट्रोल डलवाएंगे। वो जो 2000 रुपये का खर्चा किया था पेट्रोल का, उसमें ऑफिस का और फंक्शन में जाने का दोनों का काम यूज़ करेगा ना एम्प्लॉय। तो ये नहीं निकाल सकते कि वो जो खर्चा कर रहे हैं कार के ऊपर कितना परसेंटेज ऑफिस में यूज़ हुआ, कितना परसेंट घर में यूज़ हुआ। इतनी माथापच्ची यहाँ पे नहीं करनी है। यहाँ पर income tax ने आपको प्री डिफाइंड रूल दे रखा है, आराम से उसका यूज़ करो, काम ख़त्म। देखो अब यहाँ पे देखो, सिंस पार्टली यूज़ भी हो रहा है और ऑफिशियल यूज़, पर्सनल यूज़ और ऑफिशियल यूज़ दोनों हो रहे हैं, तो ये भी तो हो सकता है ना कि सिर्फ कार दे रखी हो एम्प्लॉयर ने, खर्चा एम्प्लॉय करता हो, क्योंकि वो पर्सनल यूज़ भी तो कर रहा है। तो हम यहाँ पर ये देखेंगे कार पे खर्चा कौन कर रहा है, एम्प्लॉयर कर रहा है कि एम्प्लॉय कर रहा है। अगर खर्चा एम्प्लॉयर ने करा तो एक एक बिल संभाल के नहीं रखना है, सीधे सीधे क्या करो, अट्ठारह सौ रुपये पर मंथ सैलरी में जोड़ दो एम्प्लॉय की। अच्छा, ड्राइवर भी दे रखा है अगर कार के साथ साथ, तो नौ सौ रुपये पर मंथ और जोड़ दो, बस काम ख़त्म। इसके अलावा ना एम्प्लॉय से कुछ लेना है ना एम्प्लॉय को कुछ देना है। अब मान लो एम्प्लॉय से कुछ पैसे ले भी लिए तो सेल माइनस नहीं करना कुछ, ये फिगर फाइनल है, अट्ठारह सौ रुपये कार का, नौ सौ रुपये ड्राइवर का, ये सैलरी में एज इट इज़ जुड़ जाएगा, कोई प्लस माइनस कुछ नहीं। अच्छा, खर्चा एम्प्लॉय कर रहा है कार पे, एम्प्लॉयर ने सिर्फ कार दे दी, खर्चा एम्प्लॉय खुद कर रहा है, तो थोड़ा रियायत देंगे उसको, छः सौ रुपये पर मंथ जोड़ेंगे सिर्फ, और ड्राइवर का नौ सौ रुपये फिक्स है, क्योंकि ड्राइवर तो वही है ना, कार बड़ी हो छोटी हो, ड्राइवर तो उतना एक सैलरी ले ही रहा है, तो ड्राइवर का खर्चा सेम है।
कार बड़ी हुई अगर, तो अगेन ये देखेंगे कार पे खर्चा कौन कर रहा है। अगर एम्प्लॉयर कर रहा होगा तो अब देखो बड़ी कार है तो अट्ठारह सौ की जगह चौबीस सौ रुपये पर मंथ जोड़ेंगे। एम्प्लॉय खर्चा कर रहा है तो उसके अंदर छः सौ की जगह नौ सौ रुपये जोड़ेंगे। अगेन वही प्लस नौ सौ ड्राइवर के, प्लस नौ सौ ड्राइवर के। अब इसमें भले एम्प्लॉय से कुछ रिकवरी कर भी रहे हो, माइनस मत करना, ये फाइनल फिगर है, ठीक है। तो अगर वही एबीसी लिमिटेड, एबीसी लिमिटेड ने कार दे रखी है अपने एम्प्लॉय को, अरुण नाम के एम्प्लॉय को कार दे रखी है। वो कार का यूज़ करता है पार्टली ऑफिशियल पार्टली पर्सनल, और कार की जो कैपेसिटी है वो है मोर देन 1.6 लीटर। तो क्या होगा, प्लस ड्राइवर दे रखा है, ड्राइवर की सैलरी है बारह हज़ार रुपये पर मंथ। कंपनी ने जो एक्सपेंस करा है कार के ऊपर, कंपनी ने कार के ऊपर खर्चा करा है एम्प्लॉयर ने आठ हज़ार रुपये महीने का, और हायर चार्जेस भी पे करें, हम्म, मान लेते हैं नौ हज़ार रुपये पर मंथ के। तो मुझे बताओ कार की कितनी वैल्यू जोड़ेंगे एम्प्लॉय की सैलरी में। एक तो हमने पढ़ा कि खर्चा plus driver plus hire charges, ये कितना हो गया, सत्रह और बारह, उनतीस हज़ार रुपये जोड़ देंगे क्या? नहीं जोड़ेंगे। क्यों? क्योंकि जहाँ बात आ गई पार्टली ऑफिशियल पार्टली पर्सनल की, वहाँ पर हमें इन खर्चों से कोई मतलब ही नहीं है। हमें बस इतना देखना कैपेसिटी कितनी है, 1.6 से ज़्यादा है, सीधे जोड़ो चौबीस सौ रुपये। ड्राइवर दे रखा है ना नौ सौ रुपये ड्राइवर के, कितने रुपये हो गया, ये हो गया तैंतीस सौ रुपये पर मंथ उसकी सैलरी में जोड़ देंगे, ख़त्म काम। तो जहाँ पार्टली ऑफिशियल पार्टली पर्सनल आ गया वहाँ पे इतने से ही काम करना है, बस ख़त्म। अच्छा, अरुण से रिकवर भी कर रही थी कंपनी, अरुण की सैलरी में से काट रही थी पाँच हज़ार रुपये कार के नाम पे, उससे भी कोई मतलब नहीं है, ये फिगर फाइनल है तैंतीस सौ रुपये। समझ गए? पार्टली ऑफिस पार्टली पर्सनल में क्या होगा, अगर ऐसा लिखा होता है कि खर्चा अरुण खुद बियर कर रहा है तो चौबीस सौ की जगह नौ सौ ही प्लस करते हैं, उल्टा अट्ठारह सौ ही जो-, जोड़ता है उसकी सैलरी में। समझ आया? इस प्रकार से क्वेश्चन होंगे। अब आ जाते हैं car owned by employee. Car is owned by employee, इसकी बात करते हैं।
अब इसमें अगेन देखो, अगर कार एम्प्लॉय की खुद की है, कार पे खर्चा भी एम्प्लॉय खुद कर रहा है, तो चाहे तुम उससे ऑफिस का काम करवा लो या घर का काम करवा लो, एम्प्लॉय को कुछ फ़ायदा मिला क्या? एम्प्लॉय को यहाँ पे कोई फ़ायदा नहीं मिला। क्यों? क्योंकि कार उसकी खुद की, खर्चा उसका खुद का। अब तुम उससे चाहे ऑफिस का काम करवाओ या उसका घर का खुद का काम करे, वो खर्चा भी वो कर रहा है, कार भी उसकी है, तो ऑफिस से कुछ मिला नहीं उसको, इसके लिए सैलरी में नहीं जुड़ेगा। तो सैलरी में कब जुड़ेगा? जब कार एम्प्लॉय की हो, यूज पर्सनल हो और खर्चा एम्प्लॉयर करे। यानी कि एम्प्लॉय की सैलरी में हम कार का बेनिफिट सिर्फ और सिर्फ तब जोड़ेंगे इस केस में जब कार एम्प्लॉय की खुद की है, यूज़ पर्सनल है और खर्चा एम्प्लॉयर कर रहा है, तभी तो सैलरी में जुड़ने जैसा हुआ केस, तभी तो एम्प्लॉय को कुछ बेनिफिट मिल रहा है। जब कार भी उसकी, खर्चा भी उसका, तो बेनिफिट का आएगा? बेनिफिट तब मिलेगा जब कार भले ही खुद की हो, यूज़ पर्सनल हो, खर्चा एम्प्लॉयर उठा रहा है, तो सैलरी में जोड़ने लायक बेनिफिट ये बन जाएगा। समझ रहे हो? तो जो पहला वाला केस है ओनली ऑफिशियल यूज़, ये जनरली हो भी नहीं सकता इसमें, और अगर हुआ भी तो बेनिफिट नहीं मिलेगा। ठीक है। अच्छा, अगर सिर्फ पर्सनल यूज़ के लिए कार यूज़ करता है वो, और जो पूरा खर्चा है कार का वो उठा रहा है एम्प्लॉयर, तो जितना खर्चा एम्प्लॉयर ने उठाया ना उसने पूरे को सैलरी में जोड़ देना और कुछ रिकवरी हुई तो माइनस कर देना। ठीक है। तो पर्सनल यूज़ और पार्टली ऑफिशियल पार्टली पर्सनल। ठीक है। अब पर्सनल में भी खर्चा एम्प्लॉयर उठा रहा है, जितना खर्चा एम्प्लॉयर ने किया कार पे उसमें हम देखेंगे expense by employer minus recovery from employee. जो नेट फ़ायदा मिला, मान लो कि दस हज़ार का खर्चा करा, पाँच हज़ार रुपये वापस ले लिया एम्प्लॉय से, तो उसको बेनिफिट जितने का मिला पाँच हज़ार का ही मिला, तो वो सैलरी में ऐड होगा। पर्सनल यूज़ ख़त्म, सिंपल। अच्छा, दिक्कत अगेन यहाँ पे वही है, पार्टली ऑफिशियल पार्टली पर्सनल में क्या इशू है कि हम खर्चा अलग अलग नहीं कर सकते ना, कि कितना खर्चा ऑफिस के लिए हुआ, कितना खर्चा घर के लिए हुआ। तो हम यहाँ पर अगेन ये करेंगे, हम इसके दो हिस्से कर लेंगे, less than equal to 1.6 litre और मोर देन 1.6 लीटर, समझ रहे? अप टू 1.6 लीटर और ओवर 1.6 लीटर।
यहाँ पर हम ये नहीं देखेंगे खर्चा किसने करा, जितना भी एक्चुअल खर्चा एम्प्लॉयर ने करा होगा, जितना भी एक्चुअल खर्चा एम्प्लॉयर ने करा होगा वो एक्सपेंस एम्प्लॉयर वाला, एम्प्लॉय वाला नहीं, खर्चा किसका, एम्प्लॉयर वाला, दोनों केस में। उस खर्चे में से हम माइनस कर देंगे अट्ठारह सौ रुपये पर मंथ और यहाँ पे चौबीस सौ रुपये पर मंथ। ठीक है, ठीक है। और अगर बड़ी कार है तो माइनस चौबीस सौ रुपये पर मंथ। तो एक एग्जांपल कर लेते हैं, कार ओन्ड बाय, वही एग्जांपल ले लेते हैं अरुण। अरुण की कार है, एक्सपेंस बाय एबीसी लिमिटेड, कितना खर्चा करें, एक्सपेंस बाय एबीसी लिमिटेड। मान लेते हैं इन्होंने कार के ऊपर टोटल खर्चा करा है आठ हज़ार रुपये का। रिकवर्ड फ्रॉम अरुण तीन हज़ार रुपये। मुझे बताओ अरुण की सैलरी में कितना जुड़। सबसे पहले तो इंजन की कैपेसिटी पता होना चाहिए। मान लेते हैं less than equal to one point six litres है, ठीक है। तो अब क्या होगा ना, देखो लेस देन 1.6 लीटर है, partly office partly personal use है, तो एक्चुअल एक्सपेंस कितना करा है कंपनी ने, आठ हज़ार रुपये। इसमें तो सिंपल सिंपल माइनस कर देंगे अट्ठारह सौ रुपये, कितना बचा सिक्सटी टू हंड्रेड। ये पर मंथ उसकी सैलरी में जुड़ जाएगा। सिंपल सा काम है, ठीक है। मतलब पार्टली ऑफिस पार्टली पर्सनल में आपको बस ये अमाउंट याद रखना जो प्री डिटरमाइंड है, बाकी कैलकुलेशन अपने आप हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, अगर car partly office partly personal के लिए होती, पूरी तरह पर्सनल यूज़ के लिए ही होती, खर्चा एम्प्लॉयर दे रहा है, कार अरुण की खुद की है और सिर्फ अपने घर के काम के लिए ही यूज़ करता है वो, तो क्या होता, तो यहाँ पे आठ हज़ार माइनस तीन हज़ार बचा पाँच हज़ार रुपये उसकी सैलरी में जुड़ जाता। ठीक है, तो ये कोर्स हो गया पी ओ डबल पी का और ये हो गया पर्सनल का। समझ में आया? इस प्रकार से हम इस इस चैप्टर की कैलकुलेशंस को करेंगे। अब एक क्लास में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमको पढ़ने। अगर किसी एम्प्लॉय के नाम पर एक से ज़्यादा कार है कि मान लो ऑफिस ने दिखाया कि इसको दो कार दे रखी है, तो इस केस में income tax क्या बोलता है, हम ये मान लेते हैं कि एक car partly office partly personal है और दूसरी कार हंड्रेड परसेंट पर्सनल है। मतलब कि अगर कार किसकी है, कार है एम्प्लॉयर की, नंबर ऑफ कार्स कितनी है, दो कार दे रखी है, तो अब income tax क्या मानेगा ना, कार वन कार टू, इसको मान लेगा पार्टली ऑफिस पार्टली पर्सनल और इसको मान लेगा सिर्फ पर्सनल, या फिर इसको सिर्फ पर्सनल और इसको partly office partly personal as beneficial to employee. ये एम्प्लॉय खुद बता सकता है। तो इसे एम्प्लॉय को एक चुनना पड़ेगा कि मैं कौन सी कार को पर्सनल और कौन से वाली को ऑफिशियल बताना चाहता हूँ। ठीक है, जाहिर सी बात है किस जिस कार पे एम्प्लॉयर ने ज़्यादा खर्चा किया होगा उस कार के अंदर हम ले लेंगे पार्टली ऑफिस पार्टली पर्सनल, क्योंकि उसके अंदर खर्चा ऐसा काउंट नहीं होता। और जिस कार के अंदर कम खर्चा किया होगा उसको पर्सनल बता देंगे क्योंकि वहाँ पे खर्चा काउंट होता है। तो ये तो दोनों की वैल्यू निकाल लेंगे, ए वैल्यू और B value, whichever is lower. Salary में कम अमाउंट जुड़े ज़्यादा अच्छा है ना, क्योंकि टैक्स फिर कम पे लगेगा, तो विच एवर इज लोअर, ये एम्प्लॉय के बुद्धि विवेक पर है। दूसरा, अगर कार है मोर देन 1.6 सीसी की, अच्छा अगर जो कार है, अच्छा अगर जो कार है that is of more than 1.6 litre, इससे ज़्यादा कैपेसिटी की कार है, तो यहाँ पे कायदे से जुड़ेगा चौबीस सौ रुपये पर मंथ। अब कंपनी क्लेम क्या कर रही है, जो एम्प्लॉय है वो क्लेम क्या कर रहा है यहाँ पे, जो एक्चुअल एक्सपेंस हुआ कार के ऊपर वो हुआ सिर्फ दो हज़ार रुपये पर मंथ का।
मतलब कि जो नॉर्म्स है फिक्स, ये पार्टली ऑफिस पार्टली पर्सनल की बात चल रही है। यहाँ पे ये बोल रखा है कि अगर 1.6 लीटर से ज़्यादा की कैपेसिटी की कार है तो चौबीस सौ रुपये पर मंथ सैलरी में जुड़ेगा। बट एम्प्लॉय क्या क्लेम कर रहा है कि चौबीस सौ भी खर्चा नहीं हुआ, दो हज़ार रुपये खर्चा हुए। तो income tax बोल रहा है कि चौबीस सौ मानेंगे हम तो। अगर तुम तुम कह रहे हो कि चौबीस सौ खर्चा नहीं हुआ है, मेरी सैलरी में दो हज़ार ही जोड़ना चाहिए, तो कम तो income tax बोलेगा शो डॉक्यूमेंट्स एस रिकॉर्ड। तो income tax बोलता है कि तुमने जब जब कार को यूज़ किया तब तब का हमको रिकॉर्ड ला के दो, हम मान लेंगे तुमने दो हज़ार ही खर्चा करा, दो हज़ार ही सैलरी में जोड़ेंगे, चौबीस सौ नहीं जोड़ेंगे। थोड़ा समझ रहे हो यहाँ पर क्या वो बोल रहे थे कि अगर एम्प्लॉयर की कार है और partly office partly personal use में काम आती है और 1.6 लीटर से ज़्यादा की है तो हम सैलरी में मान लेंगे चौबीस सौ रुपये पर मंथ का खर्चा हुआ। एम्प्लॉय बोल रहा है कि दो हज़ार का ही खर्चा हुआ तो मेरी सैलरी में चौबीस सौ की जगह दो हज़ार जोड़ना चाहिए। तो income tax बोलेगा हमको कोई दिक्कत नहीं है, हमको रिकॉर्ड ला के दो तुमने कब कब कार यूज़ करी, कब कब कितना खर्चा हुआ। तो एम्प्लॉय को रिकॉर्ड देना पड़ेगा रजिस्टर में कि कितनी जर्नीज करी उसने, कितने आ, किस तारीख को कहाँ गया, माइलेज कितना है कार का, कितना खर्चा इनकर करा, सब चीज़ें देगा ना जब वो, तब फिर ये देंगे कि एक्चुअल खर्चा कितना हुआ है एम्प्लॉयर का, और उस हिसाब से उसकी सैलरी के अंदर जोड़ा जाएगा। ठीक है। और जब जब भी पार्टली ऑफिस पार्टली पर्सनल वाला केस आएगा, आपको एम्प्लॉयर से सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा कि इस कार से ऑफिस का काम भी होता था। ठीक है। अच्छा, अब जो पार्टली पर्सनल पार्टली ऑफिशियल का केस है, ऑफिशियल काम भी थोड़ा बहुत होता है, पार्टली काम भी, पर्सनल काम भी होता है, तो उस केस में ना आपको कोई डिडक्शन नहीं मिलता जितना एम्प्लॉय से रिकवरी हुई है। जैसे आप यहाँ पे देखोगे ना, यहाँ पे तो है minus amount paid by employee, but यहाँ ऐसा कुछ भी नहीं है। प्रिजम्पटिव बेसिस पे ले लिया कि हाँ चौबीस सौ रुपये खर्चा हुआ होगा, भले तुमने एम्प्लॉय से कुछ रिकवर किया हो या ना किया हो। ये जो minus amount paid by employee यहाँ नहीं है, क्योंकि income tax से मानता है कि अगर पर्सनल यूज़ के लिए कार दे दी एम्प्लॉय को तो एम्प्लॉय ज़्यादातर इस्तेमाल तो पर्सनल यूज़ के लिए ही करेगा। ठीक है। तो income tax यहाँ पे बोलता है कि हमने जो चौबीस सौ रुपये दे रखा है, अब तुमने भले एम्प्लॉय से वापस ले लियो पैसे कार के लिए, हमें उससे मतलब नहीं है। चौबीस सौ मतलब चौबीस सौ, अट्ठारह सौ मतलब अट्ठारह सौ। ठीक है। तो यहाँ पर आपको भले एम्प्लॉय से रिकवरी कर ली और सैलरी में से काट लिया हो पैसा, वो एम्प्लॉय की सैलरी में कंसिडर नहीं होगा। चौबीस सौ रुपये, अट्ठारह सौ रुपये, छः सौ रुपये, नौ सौ रुपये पूरा जुड़ेगा। अच्छा, अगर कार दे रखी है सिर्फ घर से ऑफिस, ऑफिस से घर आने के लिए और बाकी कोई पर्सनल यूज़ के लिए अलाउड नहीं है, तो भी उसको बेनिफिट नहीं मानेंगे, क्योंकि वो काम तो बस से भी हो सकता था ना। तो इसीलिए समअप करने के लिए दो केस है हमारे पास, owned by employer, owned by employee, but expenses paid by employer. सब में तीन तीन केस है, hundred percent official, hundred percent personal, partly personal, partly official. अगर ओनर की कार, एम्प्लॉयर की कार है अगर, और पर्सनल यूज़ के लिए आ रही है, तो जितना खर्चा एम्प्लॉयर ने करा है ना उसमें से माइनस कर लो जितना एम्प्लॉय की सैलरी में से काट लिया, जो बचा वो सैलरी में जोड़ दो। पार्टली ऑफिस पार्टली पर्सनल अलग अलग नहीं कर सकते, कितना पर्सनल यूज़ हुआ कितना ऑफिशियल यूज़ हुआ। तो ये देखो कार की कैपेसिटी कितनी है, 1.6 लीटर से कम है या ज़्यादा है। और ये देखो कार के ऊपर खर्चा मेनली किया किसने, एम्प्लॉयर ने कि एम्प्लॉय ने। अगर एम्प्लॉयर ने खर्चा करा है जितना, तो चौबीस सौ रुपये और अट्ठारह सौ रुपये सैलरी में जोड़ दो। एम्प्लॉय ने खर्चा किया तो नौ सौ और छः सौ रुपये खर्चा में जोड़ दो सैलरी के अंदर, ठीक है। अगर कार एम्प्लॉय की है, खर्चा एम्प्लॉयर ने पे किया है और पर्सनल यूज़ के लिए कार है, तो जितना खर्चा हुआ एम्प्लॉयर का वो जोड़ के जितना सैलरी में से काट लिया माइनस कर दो, बचा हुआ सैलरी में जुड़ जाएगा। पार्टली ऑफिस पार्टली पर्सनल वही है, जितना खर्चा एम्प्लॉय ने किया है, जितना खर्चा एम्प्लॉयर ने किया है माइनस अट्ठारह सौ और माइनस चौबीस सौ पर मंथ, खत्म। दो कार है तो मान लेंगे एक पर्सनल है, एक पार्टली ऑफिस पार्टली पर्सनल है। अगर आप कह रहे हो कि चौबीस सौ से भी कम सैलरी में जुड़ना चाहिए तो हिसाब ला के दो कब कब यूज़ करा, ठीक है। आपने जो एम्प्लॉयर है उससे सर्टिफिकेट भी लेना पड़ेगा कि ऑफिशियल पर्पज़ के लिए यूज़ हुई है कार, और जो कार सिर्फ और सिर्फ आपको घर से ऑफिस, ऑफिस से घर के लिए है, वो बेनिफिट नहीं है, वो सैलरी में नहीं जुड़ता, ठीक है। ये था हमारा topic valuation of a motor car. आप इनके थ्रू पढ़िएगा, इसको याद रख लोगे पूरा टॉपिक याद हो जाएगा। इन दो स्लाइड्स में आपका पूरा टॉपिक है, ठीक है। इसको अच्छे से याद रख लो। मिलता है नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.